वीडियो में एक बुज़ूर्ग पीली प्लास्टिक ओड़े हाईवे के किनारे सो रहा था और इसी दोरान गश्ट लकर रहे घाटि गाउं के SGOP, संतोष पटेल और उनकी टीम की नजर पड़ी जिसके बाद वो वहाँ पहुँचे और उसे जगाया और उससे पूछताच की इसके बाद SGOP ने खुले में सो रहे बुज़ूर्ग को उठा कर दुकानदार की जोपड़ी में ठहराया और पास में अलाव भी जलवा दिया उसके बाद SGOP ने अपनी टोपी उतार कर उसे पहनाई और मोजे भी पहनाई संतोष पटेल और उनकी टीम ने ना सरफ उस बुज़ूर्ग की ठंड से बचने की विवस्ता की बलकि उसे उसके घर भी पहुचाने का इंतिसाम किया अपने सपनों का बिजनस शुरू करने के लिए आपको कोई भी बैंक बिजनस लोन नहीं दे रहा बिजनस लोन लेने का सीक्रेट जानना चाहते हो तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड कीजिए लेकिन इससे पहले कि वो पूरी तरह बनकर तयार होता वो अचानक गिर गया इस घटना की एक CCTV पुटेज भी सामने आई जिसमें दिखा कि जब मेट्रो का ये पिलर गिरा तब सड़क से ट्राफिक गुजर रहा था अचानक इस पिलर के गिरने से एक मोटर साइकल से गुजर रहे तीन लोग उसके नीचे दब गए इस हादसे में उस मोटर साइकल पर सवार एक बच्चे और उसकी मा की मौत हो गई और मोटर साइकल चला रहे शक्स का अस्पताल में इलाज जारी है मेट्रो पिलर के गिरते ही गाड़ियों की रफ्तार धीमी हो गई और लोग पिलर के नीचे दबे लोगों की जान बचाने के लिए भागे बाद में पुलिस की टीम भी वहां पहुंची और इस मामले में ठेकेदार के खिलाब शिकायत दर्च कर आगे की जान शुरू कर दी उदर नेपाल के नय प्रधान मंत्री पुष्प कमल दाल ने संसद में विश्वासमत हासिल कर लिया उन्होंने केपी शर्मा होली के साथ मिलकर नेपाल में सरकार बनाई है लेकिन विश्वासमत के लिए मतितान होने से एक रोज पहले ही उन्होंने विपक्षी पार्टी नेपाली कॉंगरेस से भी समर्थन की मांग की इसके लिए वो खुद नेपाली कॉंग्रेस के अध्यक्ष और पूर उप्रधान मंत्री शेर बाउदुर दियोबा से मिले जिनके समर्थन के बाद उन्हें प्रचंड बहुमत मिला पुष्ट कमल दाहल के समर्थन में 275 में 272 सांसुदों ने वोट किया और वही राजस्तान के सवाई मादूपूर से दिल देला देने बाली तस्मीरें सामने आई हैं जहाँ पर गंगापूर सिटी कंजबे में एक शराप की दुकान में 15 से जादा बदमाशों ने हमला कर दिया पूरी वारदात वहां लगे CCTV में रिकॉर्ड हो गई वीडियो में बदमाशों के हाथ में तलवार नजर आई जिससे वो ताबर तोड हमले करते दिखे बदमाशों ने एक सेल्समैन पर तलवार से हमला कर दिया हमले में सेल्समैन गंभीर रूप से घायल हो गया जिसका इलाज जैपुर के अस्पताल में चल रहा है हमलावरों ने वाइन शॉप में तोड़ फोड भी की और नगदी लेकर परार हो गए माई इस मामने में कोतवाली पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्जगर मुख्य आरोपी को गिरफतार कर लिया है और दूसरे आरोपियों की धर पकड़ जुटी हुई है बताया गया कि बदमाशों ने शराब की दुकान में सेल्समें से शराब मागी थी लेकिन शॉप बंद करने का समय हो गया था जिसकी वज़ा से सेल्समें ने शराब देने से मना कर दिया नाराज बदमाशों ने सेल्समें को मारने की धमकी भी दी और कुछ देर बाद अपने दोस्तों के साथा कर हमला कर दिया तोड़ पोड और दुकान में लूट पैट की वारदात को भी अंजाम दिया